Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम लोग यहाँ पर EDU TERIA Current Affairs का सेट नंबर एट का स्टडी करेंगे, जहाँ हमें 50 MCQ मिलेंगे जो current affairs पर बेस होगा और यह अगस्त 2023 तक का कलेक्शंस है। तो चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर इसे स्टार्ट करते हैं। चौथा शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम कहाँ आयोजित की गई है? तो यह नई दिल्ली में आयोजित की गई है। इस शंघाई सहयोग संगठन का एससीओ का जो चौथा स्टार्टअप फोरम है यह जो है नई दिल्ली में आयोजित की गई है। संयुक्त राष्ट्र विश्व जल रिपोर्ट 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य कथन का चुन चयन करें। मीठे पानी की निकासी में बहत्तर परसेंट हिस्सा कृषि का है, यह सत्य है। मीठे पानी मतलब जो पीने लायक पानी है उसके सबसे ज़्यादा यूज जो है सो हम खेती में करते हैं। चाट झील का आकार पिछले साठ वर्षों में नब्बे परसेंट कम हो गया है, यह भी सत्य है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का जो विश्व जल रिपोर्ट आया है जिसमें चाट झील के बारे में यही लिखा गया है कि जो चाट झील का क्षेत्रफल साठ साल पहले था और आज के क्षेत्रफल में नब्बे परसेंट की कमी आई है। और दुनिया में जितने भी पीने योग्य पानी है उसका बहत्तर परसेंट कृषि पर यूज होता है, यह भी याद रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इसके अनुसार आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सत्य हैं। लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपरोक्त में से किस कथन, कितने कथन, कथन असत्य हैं उसे चूज करें। तो चलिए देख लेते हैं। यह रिपोर्ट यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है, यह सत्य है। रिपोर्ट में भारत 0.437 स्कोर के साथ 111वें स्थान पर रहा है, यह गलत है क्योंकि भारत का जो स्कोर है लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में जो 2024 में जारी हुआ है उसमें स्कोर तो ठीक है 0.437 है, जबकि इसका स्थान एक सौ ग्यारहवां नहीं है, जबकि स्थान है कितना एक सौ आठवां, वन जीरो एट, याद रखेंगे। लास्ट है, रिपोर्ट में डेनमार्क को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। नहीं, डेनमार्क को शीर्ष स्थान प्राप्त नहीं हुआ, यह भी ऑप्शन गलत है क्योंकि रिपोर्ट में फिन, फिनलैंड की, याद रखिएगा, फिनलैंड को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ, पहला स्थान फिनलैंड को प्राप्त हुआ है। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर होगा उसमें असत्य कौन सा है, तो दूसरा और तीसरा असत्य है, दो असत्य है, तो आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो असत्य है।
भारतीय सेना की खरगा कोर और भारतीय वायुसेना ने मशीनीकृत अभियानों के लिए हमलावर हेलीकॉप्टर के उपयोग को प्रमाणित प्रमाणित करने के लिए गगन स्ट्राइक टू अभ्यास का आयोजन कहाँ किया है? मतलब एक लाइन में कहा जाए तो यहाँ से तीन क्वेश्चंस मिल रहे हैं। पहला है गगन स्ट्राइक अभियान टू, गगन स्ट्राइक टू जो अभियान है वो कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका आंसर है आपको ऑप्शन डी पंजाब में। यह पंजाब में आयोजित हुआ है गगन स्ट्राइक टू। और दूसरा क्वेश्चन है गगन स्ट्राइक टू किन किन सेनाओं के साथ मिल करके किया गया है? तो ये भारतीय सेना के ही आर्मी के खरगा कोर और भारतीय वायुसेना के बीच में दोनों में मिल करके यह अभ्यास किया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और कौन सा कथन सत्य है उसे चूज करें। नमस्ते योजना सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय तथा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा शुरू की गई पहल है, यह सत्य है। नमस्ते योजना के तहत मुख्यतः सफाई कर्मचारी को लक्षित किया गया है, यह भी सत्य है। तो आंसर है इसका आपका दोनों ही सत्य हैं। इस चर्चा में रहे जो सखी ऐप है उसका पूर्ण विस्तार क्या है? तो सखी का फुल फॉर्म क्या है? सखी का फुल फॉर्म है space borne assistant and knowledge hub for crew inter interaction. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, सत्य कथन का चयन करें। हाल ही में नागालैंड के रिग रिगनाई पर्चा को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है, यह सही है। यह रिगनाई पर्चा जो है एक टेक्सटाइल है, ठीक है, लेकिन ये ऑप्शन गलत है क्योंकि यह नागालैंड से नहीं है, यह त्रिपुरा से है, ठीक है। ये जो रिगनाई पर्चा है वह नागालैंड से नहीं त्रिपुरा से है, जिसे जीआई टैग दिया गया है। यह पंजीकरण जीआई टैग 10 वर्ष हेतु वैध होता है, यह सत्य है। जिसे एक बार जीआई टैग मिलता है वह 10 साल तक उस प्रोडक्ट को उस क्षेत्र के लिए ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी माना जाता है। तो पहला गलत, दूसरा सही था, इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर होगा कौन सत्य कथन चूज करना है, तो ऑप्शन बी सत्य है। पॉइंट नीमो के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ब्रिटेन निवासी क्रिस ब्राउन पॉइंट नीमो तक पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति बने बन गए, यह सत्य है।
मतलब ब्रिटेन के जो निवासी क्रिस ब्राउन थे, पॉइंट नीमो तक पहुंचने वाले वह पहले व्यक्ति थे। यह पृथ्वी की सबसे दूरस्थ बिंदु है, यह भी सत्य है। यह न्यूजीलैंड के पूर्व में दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित है। मतलब पॉइंट नीमो जो है दक्षिण प्रशांत महासागर में न्यूजीलैंड के पूरब में स्थित है, यह सत्य है। तो इसका आंसर होगा आपको सभी कथन सत्य हैं। लुइस मोंटेनेग्रो किस देश के प्रथम प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? तो यह पुर्तगाल के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। मतलब वर्तमान में पुर्तगाल के प्रधानमंत्री लुइस मोंटेनेग्रो हैं। निम्नलिखित में से कौन सा इसरो के अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रशिक्षण स्टार्ट कार्यक्रम का प्राथमिक उद्देश्य है? अंतरिक्ष उद्योग में विशिष्ट तकनीकी भूमिकाओं के लिए छात्रों को प्रशिक्षित करना, यह नहीं है। जनता के लिए अंतरिक्ष अन्वेषण के लाभ के बारे में जागरूकता बढ़ाना, यह भी नहीं है। जटिल अंतरिक्ष विज्ञान अवधारणाओं के गहन ज्ञान प्रदान करना, यह भी नहीं है। छात्रों के बीच अंतरिक्ष विज्ञान में रुचि और सम-, संभावित करियर उत्पन्न करना, यह सत्य है। देखिए यहाँ पर स्टार्ट योजना जो है, जो इसरो द्वारा चलाया गया है, ठीक है, इसका, इसका जो मुख्य उद्देश्य है यह है छात्रों के बीच में अंतरिक्ष विज्ञान में रुचि लाना, सब छात्रों के बीच में क्रेज बढ़े, छात्र उसको जानने की कोशिश करें और संभावित करियर, यदि वो अपना करियर बनाना चाहता है अंतरिक्ष के क्षेत्र में, तो इसके लिए भी यह प्रोग्राम है। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। भारत यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ E F T A IFTA समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? इसका लक्ष्य अगले पंद्रह वर्षों में भारत में सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश करना है, यह सत्य है। इसका लक्ष्य निवेश, निवेश, निवेशों के माध्यम से भारत में वन मिलियन प्रत्यक्ष रोजगार सृजन करना है, यह भी सत्य है। इफ्टा आइसलैंड, लिechtenstein, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड का अंतर सरकारी संगठन है, यह भी सत्य है। मतलब तीनों ही का कथन सत्य है। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, एक दो तीन तीनों ही सत्य हैं।
निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने महतारी वंदना योजना की शुरुआत की है? तो वह राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महतारी वंदना योजना की शुरुआत की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में पहले रंगपो रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास का आधारशिला रखा है? तो वह राज्य है सिक्किम। देखिए यहाँ पर आपके एग्जाम में सिंपल से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। रंगपो रेलवे रंगपो रेलवे स्टेशन निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो यह याद रखेंगे सिक्किम में है, जिसकी पुनर्विकास के लिए मोदी जी ने फंड दिया है, उसका आधारशिला रखा है, ठीक है, तो वह सिक्किम राज्य में है। हाल ही में किस संस्था ने अन्यायपूर्ण जलवायु शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी किया है? वह संस्था है एफएओ। एफएओ ने अन्यायपूर्ण जलवायु के शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रस्तुत किया है। पशुओं के हमलों के कारण बार बार होने वाली मौतों और बढ़ते जन असंतोष को देखते हुए किस राज्य ने आधिकारिक तौर पर मानव पशु संघर्ष को राज्य विशिष्ट आपदा के रूप में वर्गीकृत किया है? तो वह राज्य है केरल। केरल में इंसान और जानवर के बीच में बार बार क्लेश हो रहा था, बार बार टकराव हो रहा था, जिसकी वजह से वहाँ पर उसे आपदा के रूप में घोषित किया गया है। तो वह राज्य है घोषित करने वाला केरल। मिशन दिव्यास्त्र के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? डीआरडीओ ने 9 मार्च 2024 को एमआईआरवी तकनीक के साथ स्वदेशी रूप से विकसित अग्नि फाइव मिसाइल का पहला सफल उड़ान परीक्षण किया है। यह सत्य है। डीआरडीओ ने 9 मार्च 2024 को यह अग्नि फाइव का मिसा, मिसाइल का परीक्षण किया है। मिशन दिव्यास्त्र नामक उड़ान परीक्षण उड़ीसा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप पर किया जाता है, किया गया है। यह भी सत्य है। देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन है उसे तो आपको याद रखना ही है, साथ साथ मैं एक और आपको कह सकते हैं हिंट बता देता हूँ। यदि जब भी किसी मिसाइल की बात हो, चाहे अग्नि फाइव मिसाइल हो, अग्नि फोर मिसाइल हो या इस टाइप की कोई भी मिसाइल हो, तो याद रखें इसमें यदि आपको सिंपल से कभी कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है अग्नि फाइव का परीक्षण किसने किया, आपको यहाँ पर डीआरडीओ होगा, इसरो होगा, इस तरह से ऑप्शन मिलेंगे। तो यदि मिसाइल की बात हो तो सब के सब डीआरडीओ आपको टिक करना है, 99% आप सही होंगे।
ठीक है, जितनी डीआरडीओ मिसाइल का परीक्षण है वो सब के सब डीआरडीओ करते हैं। तो यदि मिसाइल से बात आ जाए तो डीआरडीओ टिक करना है। अब रही दूसरी चीज़, यदि मिसाइल परीक्षण की बात किया जाए, यदि आप डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप जो उड़ीसा में है उसे टिक करते हैं तो आप समझिए नब्बे परसेंट आप यहाँ भी सही हैं। यदि कहाँ से परीक्षण किया गया है, यदि इस टाइप का क्वेश्चन से पूछे, यदि मिसाइल है तो आप उसे एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप टिक कर सकते हैं। यदि किसी सैटेलाइट की बात किया जाए तो आप आंख बंद करके उसे तो इसरो में ही मारेंगे, वही सत्य होगा। चलिए आगे देखते हैं। तो इस तरह से ये दोनों ही कथन सत्य है, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, दोनों ही सत्य हैं। ऑस्कर पुरस्कार 2024 के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, वही कौन कौन सा सत्य है कौन गलत है। एम्मा स्टोन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है ऑस्कर में, यह सत्य है। किलियन मर्फी को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है, यह भी सत्य है। ऑस्कर में द जोन ऑफ इंटरेस्ट को सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का दर्जा मिला है, यह भी सत्य है। तो आंसर होगा ऑप्शन डी। देखिए जनरली बड़े बड़े जो भारत से बाहर की जो पुरस्कार है, जैसे ऑस्कर हो गया या उस टाइप की जो भी, यदि किसी भी टाइप का ग्रैमी पुरस्कार जनरली होता है, बाफ्टा है, इन सब में आपको ज़्यादा चीज़ याद करने की ज़रूरत नहीं होता है। कम से कम तीन चीज़ आपको याद करना होगा, बेस्ट अभिनेत्री, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ फिल्म, और बहुत से बहुत एक और सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर। इन चार चीज़ों के सिवाय आप हमारे एग्जाम में दूसरे कोई चीज़ नहीं के बराबर पूछे जाते हैं, यदि बाहर की कोई फिल्म को पुरस्कार है तो। यूएनडीपी ने अपनी मानव विकास रिपोर्ट 2023-24 में लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 जारी किया। इसके संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? भारत 0.43 स्कोर के साथ एक सौ तिरानवे देशों में 108वें स्थान पर, यह सत्य है। इसी वीडियो के पिछले एक क्वेश्चन में इस क्वेश्चन पर हम डिस्कस कर चुके हैं, जहां पर ये एक सौ दस, एक सौ आठ के जगह 111 लिखा हुआ था, जो गलत था, ये सत्य है। भारत ने लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में 14 रैंक की छलांग लगाई है, यह भी सत्य है। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों ही सत्य हैं। भारत ने पहले फ्यूचर लैब्स केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया, कहाँ किया है? यह तिरुवनंतपुरम में। भारत के पहले फ्यूचर लैब, ठीक है, फ्यूचर LABS लैब्स का उद्घाटन तिरुवनंतपुरम में हुआ है। तिरुवनंतपुरम केरल का राजधानी है, केरल में हुआ है। निम्नलिखित में से किस राज्य के एक स्कूल में भारत के प्रथम एआई शिक्षक रोबोट आयरिस का अनावरण किया गया है? तो वह राज्य है आपका केरल।
आपको पता है केरल इन सब चीज़ों में डेवलप है और भारत में शिक्षा के एजुकेशन के दृष्टि से देखा जाए तो 99% लोग वहाँ के एजुकेटेड हैं। और भारत में प्रथम स्थान पर भी है एजुकेशन के मामले में केरल। चलिए यहाँ से दो क्वेश्चन और आप याद रखेंगे। पहली चीज़ कि जो प्रथम एआई शिक्षक रोबोट है जिसका नाम क्या है, यदि आपको एग्जाम में पूछा जाए केरल के स्कूल में जो प्रथम एआई टीचर नियुक्त किया गया है उसका नाम क्या है, उसका नाम है आयरिस। ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के तीनों सेनाओं के अभ्यास भारत शक्ति का आयोजन किया गया है? भारत शक्ति का आयोजन राजस्थान में किया गया है, जिसमें भारत के ही तीनों सेना, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स मिलकर के यह अभ्यास किए हैं। भारत शक्ति। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दांडी मार्च की चौरानवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में गुजरात के किस शहर में पुनर्निर्माण कोचरब आश्रम का अनावरण किया है? यह अहमदाबाद में किया है। कोचरब आश्रम कहाँ पर है? तो यह अहमदाबाद में है। या स्टेट आपके से होगा तो गुजरात में है, जो दांडी मार्च से संबंधित है। देखिए अब आज के टाइम में एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछने की बड़ा ही क्रेज है। सीधी सी आपसे ये पूछ रहे हैं कोचरब आश्रम का संबंध इनमें से किससे है, चार नाम आपको दे देंगे, तो याद रखना आपको दांडी मार्च से है यह। निम्नलिखित में से किस देश की सरकार ने बुजुर्गों के बीच अकेलेपन की बढ़ती समस्या से निपटने के लिए वरिष्ठ नागरिकों की संगति बनाए रखने और उन्हें दवाइयां लेने की याद दिलाने के लिए सात हजार ह्यूडोल रोबोट गुड़िया तैयार किया है? ठीक है, मतलब कहने का मतलब सात हजार रोबोट तैयार किया है जो बूढ़े आदमियों को याद दिलाएं कि आपको कब दवा खाना है, कब नहीं खाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, और साथ साथ उसके अकेलेपन को दूर कर सके। ठीक है, उसके साथ रह सके, उसके साथ बातें कर सके। तो यह दक्षिण कोरिया ने यह किया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने सीमा पर लेन देन में घरेलू मुद्राओं के उपयोग को प्रोत्साहन करने के उद्देश्य से एक रूपरेखा बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो यह किस देश के साथ किया है? तो यह इंडोनेशिया के साथ किया है।
हाल ही में चर्चा में रहा शासन हाल ही में चर्चा में रहा सानन जल विद्युत परियोजना किन दो राज्यों के बीच विवादित है? तो यह पंजाब और हिमाचल प्रदेश के बीच में विवादित है। सानन जल विद्युत परियोजना जो पंजाब और हिमाचल के बीच में विवादित है, उन दोनों राज्य उन पर लड़ रहे हैं। किस रोग से होने वाली मौतों को समाप्त करने के उद्देश्य से अफ्रीकी देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों ने हाल ही में याउंडे घोषणा पत्र का समर्थन किया है? यह मलेरिया रोग की बात कर रहे हैं। मलेरिया रोग से हो रहे मौत से बचने के लिए, उसे समाप्त करने के लिए, मलेरिया रोग खत्म करने के लिए जो याउंडे घोषणा पत्र दिया गया है, उसका समर्थन किया गया है अफ्रीका देशों के द्वारा। निम्नलिखित जोड़ियों पर विचार करें। ऑपरेशन दोस्त, सूखे से प्रभावित नाइजीरिया से भारतीयों और अन्य विदेशी नागरिकों को निकालना, यह गलत है। जैसे कि आप जानते भी होंगे ऑपरेशन दोस्त इसके लिए नहीं चला गया था। ऑपरेशन दोस्त जो है तुर्की और सीरिया में जो भूकंप आए थे उनसे लोगों की राहत देना, वहाँ के लोगों को जो राहत देने के लिए, वहाँ पर मेडिकल कैंप लगाने के लिए, वहाँ से लोगों को वापस इवैक्यूएट करने के लिए भूकंप क्षेत्र से, इसके लिए चला गया था। सीधी से आपका आंसर होगा तुर्की और सीरिया में जो भूकंप हुआ था उससे प्रभावित लोगों को बचाने के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था भारत के द्वारा। ऑपरेशन इसलिए गलत है। ऑपरेशन गंगा, रूसी आक्रमण के दौरान यूक्रेन से भारतीय नागरिकों, मुख्य रूप से छात्रों को एयरलिफ्ट करना, यह सत्य है। ऑपरेशन इंद्रावती, यह हैती में भारतीय नागरिकों को निकालना, निकालने के लिए चलाया गया था, यह सत्य है। मतलब ऑपरेशन गंगा यूक्रेन से और ऑपरेशन इंद्रावती हैती से भारतीयों को निकालने के लिए किया गया था और ऑपरेशन दोस्त जो है तुर्की और सीरिया में किया गया था। तो इसके तरह आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, केवल दो और तीन सही है। हाल ही में खोजा गया विशाल ज्वालामुखी नोक्टिस ज्वालामुखी किस ग्रह पर पाया गया है? तो यह मंगल ग्रह पर पाया गया है। तो याद रखेंगे नोक्टिक, नोक्टिस ज्वालामुखी जो है मंगल ग्रह पर मिला है, मंगल ग्रह पर पाया गया है। हाल ही में निम्नलिखित में से किन्हें नए चुनाव आयुक्त के रूप में चुना गया है? ज्ञानेश कुमार और सुखविंदर सिंह संधू, पहला ही आंसर सही है। इसे ही नए जो है चुनाव आयुक्त के रूप में चुना गया है।
हाल ही में प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2023 के लिए किसे नामांकित किया गया है? यह प्रभा वर्मा को नामांकित किया गया है। मतलब सरस्वती सम्मान 2023 प्रभा वर्मा को दिया गया है। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस 2024 का विषय क्या है, उसका थीम क्या है? सभी के लिए जल। जो नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस है जो 2024 में मनाया गया है, उसका थीम है सभी के लिए जल। इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोशन स्कीम 2024 जो हाल ही में खबरों में रही, किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? यह भारी उद्योग मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है। हाल ही में भारत इटली सैन्य सहयोग समूह की बैठक का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? यह नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। ब्लू लाइन शब्द जो हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया, निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच सीमा के रूप में कार्य करता है? यह लेबनान और इजराइल के बीच सीमा का कार्य करता है। आज के टाइम में दोनों ही आज के टाइम में युद्ध लड़ रहे हैं, एक दूसरे पर आक्रमण कर रहे हैं, तो जिसके वजह से सुर्खियों में है। तो इस क्वेश्चन को आपको याद रखना है। ब्लू लाइन जो शब्द है किन दो देशों के बीच सीमा का कार्य करता है, मतलब ब्लू लाइन रेखा, तो याद रखेंगे वो लेबनान और इजराइल के बीच में ब्लू लाइन के नाम से उसका सीमा रेखा है। हाल ही में कि, किस विश्वविद्यालय ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को direct doctorate of civil law की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो वह विश्वविद्यालय है पंजाब पेनिनसुला है, सॉरी कितना है, शिकागो विश्वविद्यालय, मॉरिशस विश्वविद्यालय, मेलबर्न विश्वविद्यालय और पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय। तो इनमें से आपका आंसर है मॉरिशस विश्वविद्यालय। मॉरिशस विश्वविद्यालय जो मॉरिशस में है, इसके द्वारा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को डॉक्टरेट ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। हाल ही में किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में अखिल महिला समुद्री निगरानी मिशन का आयोजन किया गया है? तो वह राज्य है, वह केंद्रशासित प्रदेश है अंडमान निकोबार। हाल ही में Khelo India rising talent identification Kirti कार्यक्रम के पहले चरण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका उद्घाटन जो है चंडीगढ़ में किया गया है।
हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया मिशन दिव्यास्त्र निम्नलिखित में से किस मिसाइल प्रणाली से संबंधित है? यह अग्नि फाइव मिसाइल प्रणाली से संबंधित है। दिव्यास्त्र जो है अग्नि फाइव मिसाइल प्रणाली से संबंधित है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 2024 का विषय क्या है? टीके सभी के लिए काम करते हैं। मतलब राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 2024 का थीम जो है यह है टीके सभी के लिए काम करते हैं। ऑप्शन सी है आपका आंसर। महिला प्रीमियर लीग के दूसरे सीजन का खिताब किस टीम ने जीता है? ये जो है रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने। माजुली मास्क, माजुली मास्क जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित हैं? यह असम से संबंधित हैं। माजुली मास्क जो है असम से हैं। जैसे जानते भी होंगे आप, माजुली असम का एक जिला है जो एक द्वीपीय जिला है माजुली। हाल ही में शोधकर्ता ने किस देश में आठ आँखों और चार पैरों वाली बिच्छू की नई प्रजाति की खोज की है? तो वह देश है थाईलैंड। थाईलैंड में खोजकर्ताओं को आठ आंख और चार पैर वाले बिच्छू मिले हैं। इस तरह हमारा यह पचास क्वेश्चन का जो सेट था वह कंप्लीट हो गया है। हम नेक्स्ट सेट में नेक्स्ट पचास क्वेश्चन का स्टडी करेंगे।
यदि यह।
वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। और आप इस चैनल पर नए हैं और इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।